Hello friends, welcome back to study with Gyan Prakash. देखिए, मैंने आप लोगों से कहा था कि जो पैटर्न चल रहा है वर्तमान में यूपी ट्रिपल एस सी जिस पैटर्न पर करंट अफेयर के प्रश्न पूछ रहा है अपनी परीक्षाओं में, तो जो परीक्षाएँ अभी हाल ही में हुई हैं उसको देखकर यही लगता है कि कम से कम पिछले तीन महीने का जो करंट है ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है फॉर ऑल द एग्जाम्स. जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर लेखपाल भर्ती के बारे में, तो लेखपाल भर्ती के लिए आप लोग कम से कम तीन महीने कवर कीजिएगा। एक तो अप्रैल का महीना, उसके बाद मई का महीना और फिर जून का महीना। ये तीन महीने आप लोग बहुत अच्छे से कवर करिए। वैसे अगर जनवरी से लेकर अब तक का करंट तैयार है तो ज़्यादा बेहतर होगा, लेकिन करंट के प्रश्न ज़्यादा होंगे नहीं, लगभग चार से पाँच प्रश्न होंगे, तो इसके लिए बहुत अथक परिश्रम करना ये उचित प्रतीत नहीं होता है। लेखपाल भर्ती के लिए आप लोग थोड़ा सा हिंदी और मैथ भी देखिए, ये बहुत ही स्कोरिंग है और आपको लीड करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है इसमें हम जून महीने के सभी करंट अफेयर को करेंगे डिस्कस। इसके पहले दो वीडियो मैंने आपको दे चुका हूँ, अप्रैल महीने का एक कंबाइंड वीडियो पूरे महीने का और मई महीना पूरा हम लोग कर चुके हैं डिस्कस। ये जून महीने का करंट अफेयर है, तो चलिए देख लेते हैं जून महीने के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। विश्व तंबाकू निषेध दिवस ये तो इकतीस मई को मनाया गया, मतलब मई का प्रश्न है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम कवर कर रहे हैं जून महीने में। तो याद रखिएगा कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस ये मनाया गया था इकतीस मई को। इसकी थीम है tobacco threat to our environment. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में ये आएगा, ये पूछा जा सकता है, तो इसको बिल्कुल रट लीजिएगा। राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन, इसको नाम दिया गया है एन एस एम। इसका जो चरण दो है सुपर कंप्यूटर परम अनंत, ये स्थापित किया गया है कहाँ पर? आईआईटी गांधीनगर में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। परम अनंत नामक जो सुपर कंप्यूटर है यह स्थापित किया गया है आईआईटी गांधीनगर में। इसके बाद देखिए मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हुआ था, इसको Mumbai international film festival M I F F नाम दिया गया। एम I F F दो हज़ार बाईस, ये दो हज़ार बाईस में इसका सत्रहवां संस्करण आयोजित किया गया था। इसमें कंट्री इन फोकस ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि रहा है बांग्लादेश। पाकिस्तान के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जिसका नाम है सितारा ए पाकिस्तान, ये प्रदान किया गया है किसको? डैरन सैमी को, जो कि वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर हैं। तो ये तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है पाकिस्तान का, सितारा ए पाकिस्तान, ये दिया गया है वेस्ट इंडीज के एक क्रिकेटर डैरन सैमी को। ई स्टैम्प सुविधा शुरू करने वाला पहला राज्य बना है पंजाब। आप जैसे कि होता है ना, जब ज़मीन की रजिस्ट्री वगैरह लोग करवाते हैं तो वहाँ पर स्टैम्प देना पड़ता है, तो इस स्टैम्प के लिए ई स्टैम्प सुविधा को स्टार्ट कर दिया गया है पंजाब सरकार के द्वारा।
पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। पुरुष हॉकी एशिया कप 2022, इसमें भारत रहा है तीसरे स्थान पर। आयोजन इसका कहाँ पर हुआ था? इंडोनेशिया के जकार्ता में। ये इसका ग्यारहवां संस्करण था। विजेता बना दक्षिण कोरिया। किसको हराया था? मलेशिया को। तो पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का विजेता बना दक्षिण कोरिया। इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? इंडोनेशिया में। लगातार 20 वर्ष तक यूनिसेफ के गुडविल एम्बेसडर बने रहने का रिकॉर्ड बनाया गया है सचिन तेंदुलकर के द्वारा, जो कि भारत के एक लेजेंड क्रिकेटर हैं और ये लगातार 2003 से लेकर अब तक यूनिसेफ के गुडविल एम्बेसडर बने हुए हैं। नॉर्वे शतरंज ब्लिट्ज टूर्नामेंट 2022 का खिताब किसने जीता है? तो वेस्ले बारबोसा सो ने जीता है। नॉर्वे शतरंज ब्लिट्ज टूर्नामेंट 2022 का खिताब जीता वेस्ले बारबोसा सो ने, जो कि अमेरिका के प्लेयर हैं। याद रखिए कि विश्वनाथन आनंद ने मैग्नस कार्लसन को हराया था। मैग्नस कार्लसन जो कि नॉर्वे के ग्रैंड मास्टर हैं, उनको हराकर चौथा स्थान प्राप्त किया था विश्वनाथन आनंद ने। राष्ट्रीय शिक्षा मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी की गई गांधीनगर गुजरात के द्वारा। राष्ट्रीय शिक्षा मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी 2022 में कहां पर हुई? गांधीनगर गुजरात में। चीनी क्षेत्र की सहकारी संस्था है जिसका नाम है N F C S F L. N F C S F L के द्वारा जो रिपोर्ट जारी हुई है जून 2022 में, उसके मुताबिक भारत का जो शीर्ष चीनी उत्पादक राज्य बना है वो बना है महाराष्ट्र। याद रखिएगा कि चीनी उत्पादन में महाराष्ट्र पहले स्थान पर है, जबकि जो ईख उत्पादन ईख उत्पादन होता है, गन्ना उत्पादन, उसमें उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। तो चीनी उत्पादन में पहले स्थान पर आ गया है महाराष्ट्र, दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश, तीसरे स्थान पर है कर्नाटक। विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष 1 जून को, याद रखिएगा। इस साल की थीम है dairy net zero. Dairy net zero ये थीम है विश्व दुग्ध दिवस की, वर्ल्ड मिल्क डे 2022 1 जून को मनाया गया। जापान का सुपर कंप्यूटर फुगाकू, जो कि अब तक दुनिया का सबसे फास्ट कंप्यूटर माना जाता था, सबसे तेज कंप्यूटर माना जाता था, उसको पीछे कर दिया है किसने? फ्रंटियर ने। ये सुपर कंप्यूटर बनाया है अमेरिका ने। टाइम्स हायर एजुकेशन THE द्वारा जारी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में शीर्ष विश्वविद्यालय चुना गया है सिंधुआ विश्वविद्यालय, ये चाइना से है, ये याद रखना आप। इसके बाद बात करें तो पेकिंग विश्वविद्यालय जो कि चीन का है, ये दूसरे स्थान पर है, और सिंगापुर राष्ट्रीय विश्वविद्यालय ये तीसरे स्थान पर है। टाइम्स हायर एजुकेशन द्वारा जारी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में टॉप पर है चाइना का सिंधुआ विश्वविद्यालय।
भारत का पहला और एशिया का सबसे बड़ा, मतलब भारत का पहला है और एशिया का सबसे बड़ा तरल दर्पण दूरबीन, इसको कहेंगे I L M T, मतलब इंडियन लिक्विड मिरर टेलीस्कोप। ये कहां पर स्थापित किया गया है? उत्तराखंड में, याद रखना इसको। भारत का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक लॉन्च किया गया था आई I am Ahmedabad के द्वारा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्या होगा कि इसमें जो जैसे मानते हैं कि आप कोई ज़मीन, कोई प्लाट खरीदने जाते हैं तो उसका क्या मूल्य हो सकता है, ये मूल्य निर्धारित किया जा सकेगा इस सूचकांक के द्वारा। कृषि भूमि मूल्य सूचकांक लॉन्च किया गया है आई I am Ahmedabad के द्वारा। पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो दक्षिण कोरिया ने। पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का खिताब जीता किसने? दक्षिण कोरिया ने। किसको हराया था? मलेशिया को। आयोजन हुआ था जकार्ता इंडोनेशिया में। और पुरुष हॉकी एशिया कप का यह ग्यारहवां संस्करण था, यह भी याद रखना। भारत का पहला वायुसेना विरासत केंद्र कहां पर बनेगा? भारत का पहला वायुसेना विरासत केंद्र बनेगा चंडीगढ़ में, याद रखना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चंडीगढ़ में बनेगा भारत का वायुसेना विरासत केंद्र। विश्व पर्यावरण दिवस की थीम आपको पता ही है, विश्व पर्यावरण दिवस ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है 5 जून को। तो विश्व पर्यावरण दिवस की थीम है only one earth, most important. फिर देखिए दुनिया के सबसे बड़े पौधे जिसको नाम दिया गया है पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिसिस, पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस, ठीक है, पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस की खोज की गई है कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में। और ये एक प्रकार की घास है जो कि छिछले पानी में पाई गई है। कमाल की बात है कि यह 180 वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। तो दुनिया का सबसे बड़ा पौधा खोजा गया है ऑस्ट्रेलिया में, याद रखना। इसका नाम है पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस। गर्भवती महिलाओं के लिए एक योजना चलाई गई है आंचल। आंचल योजना को किस राज्य ने चलाया है? तो राजस्थान ने। World first organic and crime free state, most important question. दुनिया का पहला ऑर्गेनिक और क्राइम फ्री स्टेट घोषित किया गया है सिक्किम को। किसने घोषित किया है? वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स ने। फ्रेंच ओपन 2022 आपको पता ही है कि जो फ्रेंच ओपन होता है यह क्ले कोर्ट पर खेला जाता है और ये इसका 126वां एडिशन था। तो जितने भी आ, होते हैं ना ग्रैंड स्लैम, चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, तो अब तक तीन हो चुके हैं, बस अंतिम वाला बचा हुआ है यूएस ओपन। और ग्रैंड, ये जो ग्रैंड स्लैम होते हैं इस पर एक वीडियो मैं आपको दे चुका हूँ, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर जरूर वॉच कर लीजिएगा, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो फिलहाल फ्रेंच ओपन 2022 जो कि जून महीने में हुआ है, महिला एकल का खिताब जीता है ईगा स्वेटक ने जो कि पोलैंड की हैं, और पुरुष एकल का खिताब जीता है राफेल नडाल ने जो कि स्पेन से हैं।
इसके बाद देखिए संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास, इसको नाम दिया गया है एक्स संप्रीति एक्स 2022। संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास एक्स संप्रीति एक्स 2022, ये जो युद्धाभ्यास है ये मिलकर किया है भारत और बांग्लादेश ने। इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? जसोर सैन्य स्टेशन जो कि बांग्लादेश में स्थित है। खेलो इंडिया युवा गेम्स 2021-22 का पहला स्वर्ण पदक जीता है काजोल सरगर ने। बेसिकली इसे कहना चाहिए कि खेलो इंडिया युवा गेम्स 2021 का पहला स्वर्ण पदक जीता है काजोल सरगर ने वेटलिफ्टिंग में। काजोल सरगर महाराष्ट्र से हैं। 2022 का जो खेलो इंडिया युवा गेम्स होगा कहाँ पर होगा? एमपी में होगा, ये याद रखना आप। फिशिंग कैट सेंसस, देखो क्या होता है कि चिल्का लेक है, कहाँ पर है? उड़ीसा में। वहाँ पर जो मछलियाँ होती हैं उसको पकड़ने के लिए कुछ बिल्लियाँ आती हैं। तो पिछले कुछ समय से इन बिल्लियों की जो संख्या है वो तेज़ी से घट रही है। इनका शिकार किया जाता है इनके फर के लिए। तो इसके लिए एक सेंसस यानी कि इनकी गणना की गई तो मात्र एक सौ छिहत्तर बिल्लियां ही पूरी दुनिया में बची हुई हैं। इनको संकटग्रस्त घोषित किया गया है, इस प्रजाति को संरक्षण की आवश्यकता है, अदरवाइज ये खत्म हो जाएंगी। तो फिशिंग कैट सेंसस ये जारी किया है उड़ीसा ने और इसमें बिल्लियों की संख्या जो है 176 पाई गई है। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2022 मनाया गया 7 जून को। इसकी थीम रही सेफर फूड बेटर हेल्थ। बहुराष्ट्रीय शांति रक्षा अभ्यास नाम है एक्स खान क्वेस्ट 2022। बहुराष्ट्रीय मतलब बहुत सारे देश मिलकर इस शांति रक्षा अभ्यास में पार्टिसिपेट करते हैं, जिसका नाम है एक्स खान क्वेस्ट 2022। तो इसमें भारत ने भी प्रतिभाग किया है और ये जो एक्स खान क्वेस्ट नामक शांति रक्षा अभ्यास हुआ ये मंगोलिया के उलान बटोर में किया गया। भारत ने भी यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022, इसको कहेंगे एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स 2022। इसमें टॉप पर है डेनमार्क, दूसरे स्थान पर है यूनाइटेड किंगडम, तीसरे स्थान पर है फिनलैंड। लेकिन भारत एकदम मतलब 180 देशों पर ये रैंकिंग हुई है। इंडिया इसमें लास्ट में है, 180 देशों पर है, मतलब 180वां देश है। इसको जारी किया है एल विश्वविद्यालय और कोलंबिया विश्वविद्यालय ने, ये याद रखना। विश्व महासागर दिवस मनाया गया 8 जून को। इसकी थीम रही revitalisation collective action for the ocean. विश्व महासागर दिवस 2022 में कब मनाया गया? 8 जून को। ब्लू ड्यूक बटरफ्लाई, ये बटरफ्लाई है और इसको जो है क्या घोषित किया गया है? राजकीय तितली, स्टेट बटरफ्लाई डिक्लेयर किया गया है सिक्किम के द्वारा 5 जून 2022 को।
चौथा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 जारी किया गया। बड़े राज्यों में टॉप पर रहा तमिलनाडु और छोटे राज्यों में गोवा। इसको जारी किया किसने? केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने। लद्दाख की पैंगोंग झील में, याद रखिए पैंगोंग झील ये काफ़ी विवादित स्थान रहा है भारत और चीन के बीच में। तो लद्दाख में जो पैंगोंग झील है वहाँ पर फोर जी मोबाइल सेवा भी स्टार्ट कर दी गई है। यहाँ पर डाटा और कॉलिंग दोनों सेवा स्टार्ट हो चुकी है जियो के द्वारा। किसने स्टार्ट किया है इसको? जियो ने। होम मिनिस्टर अमित शाह ने राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संगठन एनटीआरआई का उद्घाटन किया है कहां पर? नई दिल्ली में। विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस मनाया गया 8 जून को, जिसकी थीम रही together we are stronger. Alok Kumar Chaudhary का नाम याद रखना, आलोक कुमार चौधरी जो कि बने हैं MD State Bank of India के। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन है? दिनेश कुमार खारा हैं। बीच विजिल मोबाइल ऐप, जो तट होते हैं उनकी सुरक्षा के लिए beach vigil mobile app launch किया है गोवा सरकार ने। मुख्यमंत्री कौन है? पी सावंत, प्रमोद सावंत। उत्तर भारत का पहला बम्बू विलेज कहां पर बनेगा? तो ये बनेगा घंडावल में, हिमाचल प्रदेश में। भारत का पहला मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान और पहला मानव महासागर मिशन समुद्रयान, ये भारत कब लॉन्च करेगा? 2023 में लॉन्च करेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना इसको भी। फिर देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आएगा, नेशनल एयर स्पोर्ट पॉलिसी 2022 किसने जारी किया है? नेशनल एयर स्पोर्ट पॉलिसी 2022 ये जारी किया गया है ज्योतिरादित्य सिंधिया के द्वारा, जो कि हमारे केंद्रीय नागर विमानन मंत्री हैं। पैराशूटिंग वर्ल्ड 2022 का आयोजन हुआ कहाँ पर? चेरोटैक्स में। चेरोटैक्स कहाँ पर है? फ्रांस में है। और पैराशूटिंग वर्ल्ड 2022 में जो है गोल्ड मेडल जीता है किसने? अवनी लेखरा ने, ये भी याद रखना। शीतल षष्ठी पर्व मनाया जाता है उड़ीसा में। ये शिव पार्वती से जुड़ा हुआ एक पर्व है, हिंदू धर्म से जुड़ा हुआ एक अच्छा पर्व है ये शीतल षष्ठी पर्व उड़ीसा में मनाया जाता है, याद रखना इसको भी। मिताली राज का नाम भी याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से इन्होंने संन्यास लिया, ले लिया है। काफ़ी लंबे समय तक इन्होंने भारतीय महिला क्रिकेट टीम का नेतृत्व किया और कई उपलब्धियां इन्होंने हासिल की हैं। कृष्ण श्रीनिवासन, आईएमएफ ने एशिया और प्रशांत विभाग का नया निदेशक बनाया किसको? कृष्ण श्रीनिवासन को। भारत की पहली कोरोना वैक्सीन लॉन्च की गई है जानवरों के लिए, इसका नाम क्या है? एंकोवैक्स। इसको लॉन्च किया है नरेंद्र सिंह तोमर ने, जो कि केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री हैं। और इसको बनाया किसने है? तो याद रखना कि एंकोवैक्स जो कि जानवरों के लिए भारत में पहली कोरोना वैक्सीन है, इसको बनाया है हिसार में राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र ने। इसको कहेंगे एनआरसी ने बनाया है, एनआरसी हिसार ने बनाया है एनकोवैक्स। ये जानवरों के लिए पहली कोरोना वैक्सीन है भारत में।
अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन आईएलसी 2022 के 110वें संस्करण का आयोजन हुआ कहां पर? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन द्वारा जारी विश्व निवेश रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में भारत एफडीआई हासिल करने के मामले में किस स्थान पर रहा? यानी कि एफडीआई तो जो विदेशी निवेश प्राप्त होते हैं उसमें अगर देखा जाए तो क्रमशः भारत जो है सातवें स्थान पर रहा। 2021 में सर्वाधिक जो विदेशी निवेश प्राप्त हुआ भारत उसमें सातवें स्थान पर है। टॉप पर अमेरिका है, फिर चीन है, फिर हांगकांग है। तो भारत का सातवें स्थान पर रहना भी ये एक उपलब्धि मानी जाएगी। इस इंडेक्स को जारी किया गया है, रिपोर्ट को जारी किया गया है अंकटाड के द्वारा। अंकटाड का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। और अंकटाड फुल फॉर्म होता है United Nation Conference on Trade and Development. Drone नीति को मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश, और इसके अंतर्गत किसानों को 10 लाख रुपए तक का ऋण भी प्रदान किया जाएगा हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा। सूफी महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो जम्मू कश्मीर में, यह भी याद रखना। और बैखो त्यौहार मनाया जाता है असम में, ये याद रखना। ये दोनों त्यौहार इंपॉर्टेंट हैं, पूछे जा सकते हैं। मैला ढोने की प्रथा को कम करने के लिए किस भारतीय संस्थान के शोधकर्ताओं ने होमोसेप रोबोट को बनाया है? देखो, इंसान जो वर्तमान में हमारी जो पीढ़ी है उसको होमो सेपियंस कहते हैं, तो उसी के नाम पर होमोसेप नामक रोबोट बनाया गया है आईआईटी मद्रास के द्वारा। मनरेगा यानी कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के नए लोकपाल कौन बने हैं? एन जे ओझा बने हैं। ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है, आ सकता है एग्जाम में। वैसे जो है अगर मनरेगा से के बारे में बात करें तो कुछ पॉइंट आपको बिल्कुल रटा हुआ होना चाहिए। तो देखो, ग्रामीण परिवेश में ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि मनरेगा में कितने दिनों का रोजगार की गारंटी मिलती है, तो 100 दिनों का। इसको लॉन्च किया गया था 2006 में और पास हुआ था 23 अगस्त 2005 को। पहले इसका नाम नरेगा था, जिसको मनरेगा किया गया, यानी कि महात्मा गांधी जोड़ दिया गया इस योजना की शुरुआत में नाम 2 अक्टूबर 2009 को। बस इतना याद रखना, और तो कुछ अलग से पूछा नहीं जाता है। इसके बाद देखिए, वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2022, वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2022 जारी किया गया था किसके द्वारा? यूनाइटेड नेशन का SDSN sustainable development solution network, जिसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क में। तो वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट यानी कि ग्लोबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट 2022 को जारी किया गया यूएनएसडीएसएन के द्वारा। इसमें भारत जो है वो एक देशों में भारत एक सौ इक्कीसवें स्थान पर है। पहले स्थान पर फिनलैंड है, दूसरे स्थान पर डेनमार्क है, तीसरे स्थान पर है स्वीडन।
शुक्र ग्रह की जानकारी के लिए एक मिशन लॉन्च किया जाएगा जिसका नाम है दाविंसी 2029। तो ये 2029 में लॉन्च करने की योजना बना रहा है नासा, याद रखना। चांद का सबसे विकसित नक्शा detailed map of the moon ये लॉन्च किया गया है सी एस एन ए के द्वारा। चीन का जो अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र है सी एस एन ए के द्वारा लॉन्च किया गया है। चांद का सबसे मतलब डिटेल्ड मैप लॉन्च किया गया है। इससे क्या होगा कि चांद पर जब अगला मिशन जाएगा तो कहाँ पर उतरना है, किस प्रकार से उतरना है, वहाँ की जानकारी रहेगी तो सुविधा रहेगी। वैसे पृथ्वी से चांद की दूरी कितनी है? 3,84,400 किलोमीटर। पृथ्वी का एक चक्कर चांद लगाता है 27.3 दिन में। और याद रखना कि फॉसिल प्लानेट यानी कि जीवाश्म ग्रह के नाम से भी चंद्रमा को ही जाना जाता है, इसमें से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो कि खेले गए हैं कहाँ पर? ये खेले गए हरियाणा में, पंचकुला में। तो इसमें जो पदक तालिका में पहला स्थान रहा वो हरियाणा का ही रहा है। हरियाणा ने जीते हैं कुल एक सौ सैंतीस पदक, जिसमें गोल्ड है बावन। बावन। महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर रहा 125 पदक के साथ। कर्नाटक तीसरे स्थान पर रहा सड़सठ पदक के साथ। ठीक है, बेसिकली ये देखा जाता है कि सबसे ज़्यादा गोल्ड किसने जीता है। सबसे ज़्यादा गोल्ड जीता हरियाणा ने, फिर जीता महाराष्ट्र ने, फिर जीता है कर्नाटक ने। खेलो इंडिया युवा गेम्स 2021 का आयोजन हुआ पंचकुला हरियाणा में। ये इसका चौथा संस्करण था, जिसका शुभंकर रट लेना, इसके शुभंकर का नाम है धाकड़। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो पहला स्वर्ण था, अभी शुरू में मैंने आपको बताया था, इसको जीता था काजोल सरगर ने, ये महाराष्ट्र से हैं, भारोत्तोलन में उन्होंने जीता था। और अगला यानी कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का आयोजन कहाँ पर होगा? भोपाल में होगा, मध्य प्रदेश में। ये आप बिल्कुल रट लेना। इसके बाद देखिए चो सन हुई का नाम रट लो। चो सन हुई उत्तर कोरिया की पहली महिला विदेश मंत्री बनी है चो सन हुई, ये बिल्कुल आपको रटा हुआ होना चाहिए। Formula one race Azerbaijan Grand Prix 2022, देखो जितने भी फार्मूला वन रेस हुए हैं इस पर एक वीडियो मैं आपको दे दूंगा, तो उसको जरूर आप लोग देख लीजिएगा। सारे फार्मूला वन रेस आपके क्लियर हो जाएंगे अब तक जितने भी हुए हैं सभी के बारे में मैं उसमें बहुत ही शॉर्ट में कर दूंगा डिस्कस, और उसकी पीडीएफ भी आपको दे दूंगा। तो अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2022 जो कि जून में हुआ था, इसमें विजेता बने मैक्स वर्स्टेप्पन। दो बातें याद रखना, पहली बात तो कि मैक्स वर्स्टेप्पन जो है ये नीदरलैंड से हैं और रेडबुल के ड्राइवर हैं, तो ये इसमें से ही क्वेश्चन बनता है। आजकल ऐसे पूछा जाता है कि मैक्स वर्स्टेप्पन किस देश से हैं या मैक्स वर्स्टेप्पन किसके ड्राइवर हैं। भांग यानी कि कैनाबिस, कैनाबिस की खेती को कानूनी मान्यता देने वाला एशिया का पहला देश बन गया है थाईलैंड। और नॉर्वे शतरंज ओपन 2022 किसने जीता? नॉर्वे शतरंज ओपन 2022 ये जीता है आर प्रज्ञानानंद ने। Football tournament FIFA E Nations Cup 2022 का आयोजन कहां पर होगा? कोपनहेगन में, जो कि राजधानी है डेनमार्क की। और ये E Nations Cup, FIFA E Nations Cup 2022 का दूसरा संस्करण होगा।
फीफा के बारे फीफा के बारे में याद रखिएगा कि फीफा की स्थापना होती है 1904 में। ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। जियानी इन्फेंटिनो इसके अध्यक्ष हैं। धरोहर नामक राष्ट्रीय सीमा सुरक्षा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है कहां पर? पणजी गोवा में। और इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? निर्मला सीतारमण जी के द्वारा। भारत के सबसे बड़े शैक्षिक मेटावर्स पालीवर्सिटी और भारत ब्लॉकचेन नेटवर्क किसने लॉन्च किया है? धर्मेंद्र प्रधान ने, जो कि हमारे शिक्षा मंत्री हैं। और चेटो रॉक्स पैरा शूटिंग विश्व कप 2022 इसका आयोजन कहां पर हुआ? फ्रांस में। महिलाओं की 50 metre three P S H one स्पर्धा में अवनी लेखरा ने इसमें स्वर्ण पदक जीतकर भारत का मान बढ़ाया है। तो ये बहुत ही बड़ी उपलब्धि है, तो इसके लिए अवनी लेखरा को बहुत सारी बधाई। इसका आयोजन हुआ था फ्रांस में। विलुप्त होने के 70 साल के बाद, जैसा कि आपको पता है कि भारत में इसमें चीते नहीं पाए जाते हैं, तो 70 साल के बाद दक्षिण अफ्रीका से चीते लाए जा रहे हैं भारत में। और ये कहाँ पर लाए जाएंगे पहली बार? तो कूनो नेशनल पार्क में, जो कि स्थित है मध्य प्रदेश में। और देखिए यहाँ पर कारपेट 2022 के बारे में बात करते हैं। कारपेट 2022 का जो अड़तीसवां संस्करण है ये भारत और इंडोनेशिया के बीच में आयोजित किया गया, अंडमान सागर और मलक्का जलडमरू मध्य के बीच में। इसी के साथ याद रखना, खंजर नामक जो युद्धाभ्यास होता है भारत और किर्गिस्तान मिलकर करते हैं। वरुण युद्धाभ्यास भारत और फ्रांस के बीच में होता है। पासेक्स युद्धाभ्यास भारत और रूस मिलकर करते हैं। एक्स डस्टलिक नामक जो युद्धाभ्यास है ये भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में होता है। और लामित्य 2022 नामक युद्धाभ्यास किया गया है भारत और सेशल्स के द्वारा। भारत के चौहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं राहुल श्रीवास्तव। देखिए हर दो तीन महीने में एक नए ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, तो अब तक कुल कितने ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं? चौहत्तर। भारत के चौहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं राहुल श्रीवास्तव, ये उन्नीस साल के हैं, तेलंगाना से हैं, जबकि तिहत्तरवें बने थे भरत सुब्रमण्यम। भारत के मुख्य सचिवों का पहला राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ कहाँ पर? धर्मशाला में, जो कि कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। और 14 जून को मनाया गया विश्व रक्तदाता दिवस, जिसकी थीम क्या रही? Donating blood is an act of solidarity, join the effort and save lives. तो पहला विश्व रक्तदाता जो पहला विश्व रक्तदाता दिवस था मनाया गया था 2004 में, यह भी याद रखना आप। खान पान की शुद्धता और सजगता के लिए भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण एफ एस एस ए आई द्वारा शुरू किए गए ईट राइट चैलेंज 2022 के पहले चरण में कौन सा शहर टॉप पर रहा? तो पहले स्थान पर रहा इंदौर, दूसरे स्थान पर रहा वाराणसी, तीसरे स्थान पर रहा है भोपाल।
डब्ल्यूटीओ के बारहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन 2022 का आयोजन कहां पर हुआ? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। इसमें भारत की ओर से नेतृत्व किया था पीयूष गोयल ने, जो कि हमारे केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं। तो फ्रेंड्स, बाकी के जो प्रश्न हैं वो हम कर लेंगे डिस्कस अपने अगले वीडियो में, यानी कि एक वीडियो और आएगा, इसके बाद आपका पूरा का पूरा जो करंट है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो अब तक जो करंट अफेयर के चार पार्ट अपलोड हुए हैं, एक में तो पूरा अप्रैल है, इसके बाद मई महीने के दो वीडियो हैं, पार्ट वन पार्ट टू, और ये जून महीने का पहला पार्ट है। सभी के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, वहां पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। Thank you so much. और अगला वीडियो देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you so much.